Hello everyone, welcome back to PCS Mind. दोस्तों कैसे हैं आप सभी? फ्रेंड्स, आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं घटना चक्र बिहार तथ्य सार की एक नई सीरीज़। 2024 के लिए ये आपका लेटेस्ट मैगजीन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिहार के एग्ज़ाम के लिए। आप चाहे बिहार के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हों, ये सीरीज़ बिहार के सभी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है। तो आपको इसकी सभी क्लासेस को देखना है, इसकी प्लेलिस्ट इसी चैनल पर बना दी जाएगी। आप शुरू से लेकर आखिर तक इसकी सभी वीडियोस को ज़रूर देखें। देखिए, आपके एग्ज़ाम से पहले जल्दी से जल्दी इस सीरीज़ को कवर कर दिया जाएगा। बस आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि हमने लास्ट वीडियो में इसका जितना भी चैप्टर्स थे इनको हमने आपको बताया था कि किस तरह से इस सीरीज़ को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। देखिए, एक बार आपको फिर से बता दें, थोड़ा जल्दी से हम बताएंगे। देखिए, ये इस सीरीज़ की, इस मैगज़ीन की ये चैप्टर्स यहाँ पर दिए गए हैं, तो चैप्टर वाइज यहाँ पर आपके सभी टॉपिक्स को कवर किया जाएगा। जैसे सबसे पहले आज का जो वीडियो आपका होने वाला है, ये पहला चैप्टर हम यहाँ पर कवर करेंगे, बिहार का जो सामान्य परिचय। बिहार के सामान्य परिचय से रिलेटेड जितना भी आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जितना भी इम्पोर्टेंट डेटा है, फैक्ट है, वो आपका आज की वीडियो में कवर हो जाएगा। दूसरी क्लास आपकी बिहार जाति आधारित जनगणना 2022-23 पर होगी। ये आपका Most Important टॉपिक है, आपको इसे अच्छे से पढ़कर जाना है, इसके सभी फैक्ट्स को अच्छे से याद करके जाना है, ठीक है। तो दूसरी वीडियो आपकी इस चैप्टर पर होगी। Then आपका बिहार का इतिहास यहाँ पर कवर किया जाएगा, बिहार का भूगोल, बिहार का पर्यावरण, तो ये सभी चैप्टर्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन सभी चैप्टर्स को हम इस सीरीज में कवर करने वाले हैं। बिहार में खनिज, ये च-, ये चैप्टर आपका Most Important है, इसे भी हम कवर करेंगे। Then आप देख सकते हैं, तो ये सारा जो आपका पोर्शन है ये बिहार जीएस से रिलेटेड है। तो जीएस यानी कि जो स्टैटिक जीके है वो आपका इन चैप्टर्स के थ्रू कवर होगा। बात करते हैं करंट अफेयर की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिहार करंट अफेयर्स, तो यहाँ पर आपका बिहार का करंट अफेयर भी अच्छे से कवर हो जाएगा। तो ये बिहार का जो करंट अफेयर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे ज़रूर देखें। तो इस पे इसे भी हम जल्दी से जल्दी कवर करेंगे, ठीक है। तो ये सभी चैप्टर्स आपके यहाँ पर होने वाले हैं। आज की वीडियो में हम जैसा कि आपको बताया कि सबसे पहला चैप्टर हम डिस्कस करेंगे बिहार का, एक बिहार का यहाँ पर सामान्य परिचय है, इससे रिलेटेड जितना भी आपका फैक्ट है इसे हम यहाँ पर कवर करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार भारत के पूर्वी भाग में अवस्थित एक राज्य है। यह राज्य पूर्णतः स्थलरुद्ध लैंडलॉक्ड है। तो आप सभी जानते हैं कि बिहार एक लैंडलॉक राज्य है। लैंडलॉक क्या होता है? लैंडलॉक का मतलब होता है जब किसी राज्य की सीमा समुद्र से टच ना करती हो, वह चारों तरफ से भूमि से भूमि इसके चारों तरफ हो तो वह राज्य आपका लैंडलॉक होता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बिहार के एक सामान्य परिचय की। तो बिहार के बारे में जो आपको नॉर्मल फैक्ट्स पता होना चाहिए और यहाँ से आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो इन्हें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पर देखा कि बिहार भारत के पूर्वी भाग में अवस्थित एक राज्य है और बिहार कैसा राज्य है? एक लैंड लॉक्ड राज्य है। ठीक है, बिहार पूर्व में अपेक्षाकृत नमी वाले पश्चिम बंगाल तथा पश्चिम में उत्तर प्रदेश राज्य के मध्य अवस्थित है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि बिहार राज्य की सीमा कौन-कौन से राज्यों को टच करती है। तो यहाँ पर हमने देखा कि बिहार की सीमा पूर्व में पश्चिम बंगाल से और पश्चिम में उत्तर प्रदेश राज्य से टच करती है। यह बिहार को जलवायु के दृष्टिकोण से संक्रमणकालीन स्थिति प्रदान करती है। यह उत्तर में नेपाल देश तथा दक्षिण में झारखंड राज्य से घिरा है। बिहार राज्य की उत्तरी सीमा किससे टच करती है? नेपाल देश से। और दक्षिण में बिहार के कौन सा राज्य है? तो झारखंड राज्य है। तो यहाँ पर आपने देखा कि बिहार चारों तरफ से कौन-कौन से राज्यों से सीमा टच करता है। एक बार फिर से आपको बता दें कि बिहार आपका पूर्व में पश्चिम बंगाल से, वेस्ट बंगाल से, पश्चिम में आपका यूपी से, उत्तर प्रदेश से, उत्तर में नॉर्थ में नेपाल से सीमा टच करता है और साउथ में झारखंड राज्य से सीमा टच करता है। बिहार का इतिहास बेहद समृद्ध है, परंतु विकास की असीम संभावनाओं के बावजूद बिहार उस स्थिति को प्राप्त नहीं कर पाया है जिसका वह हकदार है। ठीक है, चलिए अभी आगे देखते हैं, बात करते हैं बिहार के नाम की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिहार के नाम की अगर बात करते हैं तो बिहार संभवतः बौद्ध विहारों की अधिकता के कारण इसका नाम बिहार पड़ा है। बात करते हैं राजधानी की, तो बिहार की राजधानी पटना है। बिहार का स्थापना दिवस, स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च, 22 मार्च को बिहार का स्थापना दिवस मनाया जाता है। इस फैक्ट को आप यहाँ पर याद रखेंगे। ठीक है, देखिए स्थापना दिवस से ही रिलेटेड है। 12 दिसंबर 1911 को बिहार को बंगाल से पृथक प्रांत बनाने की घोषणा दिल्ली दरबार में जॉर्ज पंचम के द्वारा की गई थी। तो ये फैक्ट आपके लिए इम्पोर्टेंट है। कैसे आपसे पूछा जा सकता है कि बिहार को बंगाल से पृथक प्रांत बनाने की घोषणा कब, कहां, किसके द्वारा की गई थी? तो आपने यहाँ पर देखा कि बिहार को बंगाल से पृथक प्रांत बनाने की घोषणा 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार में जॉर्ज पंचम के द्वारा की गई थी। ठीक है, देखिए इसके अलावा 22 मार्च 1912 को बिहार एवं उड़ीसा संयुक्त प्रांत के गठन की घोषणा विधिवत जारी की गई। इससे पूर्व बिहार अविभाजित बंगाल का भाग था। तो पहले बिहार बंगाल का भाग था, लेकिन कब आपका 22 मार्च 1912 को बिहार एवं उड़ीसा इन दोनों को मिलाकर एक संयुक्त प्रांत के गठन की घोषणा की गई।
इसके बाद तत्कालीन वायसराय लॉर्ड हर्डिंग द्वितीय ने भारत सरकार अधिनियम 1912 के माध्यम से बिहार एवं उड़ीसा प्रांत की सीमाओं के साथ निर्माण के संबंध में अंतिम औपचारिक घोषणा की। वर्ष 1912 से पूर्व बिहार ग्रेटर बंगाल के एक हिस्से के रूप में एक उपराज्यपाल एवं कलकत्ता में उनके सचिवालय द्वारा शासित था। इसके बाद बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होकर बिहार एवं उड़ीसा संयुक्त रूप से एक प्रांत के रूप में 1 अप्रैल 1912 को अस्तित्व में आए। तो आप देख सकते हैं बिहार एवं उड़ीसा ये संयुक्त रूप से एक प्रांत के रूप में 1 अप्रैल 1912 को अस्तित्व में आए थे। 28 मार्च 1936 को बिहार के लिए पृथक विधान परिषद के गठन का आदेश पारित किया गया। देन 1 अप्रैल 1936 को बिहार एवं उड़ीसा दोनों अलग अलग राज्य के रूप में अस्तित्व में आए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बिहार एवं उड़ीसा ये दोनों अलग अलग राज्य कब बने थे? तो 1 अप्रैल 1936 को बिहार एवं उड़ीसा को अलग अलग राज्य के रूप में बना दिया गया। तो यहाँ पर हम चीज़ों को टू द पॉइंट देख रहे हैं, जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है जो आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं उन्हें हम यहाँ पर टू द पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद आप देख सकते हैं बिहार और उड़ीसा आपके अलग अलग राज्य बन चुके हैं। अभी 25 अप्रैल 2000 को पृथक राज्य झारखंड के गठन के लिए बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को स्वीकृति प्रदान की गई। 2 अगस्त 2000 को लोकसभा ने एवं 11 अगस्त 2000 को राज्यसभा ने बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को पारित कर दिया। इसके बाद 25 अगस्त 2000 को विधेयक पर तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर के आर नारायण की मंजूरी के साथ बिहार राज्य दो हिस्सों में विभाजित हो गया। 15 नवंबर 2000 को झारखंड एक नए राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 15 नवंबर 2000 को झारखंड बिहार से अलग होकर एक नए राज्य के रूप में अस्तित्व में आ गया। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से बिहार का जो स्थापना दिवस है, बिहार के स्थापना दिवस की जो एक टाइमलाइन है, यहाँ पर आपने एक टाइमलाइन देखा तो इसे यहाँ पर काफ़ी अच्छे से बताया गया है। पहले जो बिहार और उड़ीसा थे ये बंगाल का पार्ट हुआ करते थे, पहले इसको बंगाल से अलग किया गया, तब बिहार और उड़ीसा दोनों एक ही राज्य थे, झारखंड भी इन्हीं के साथ था। फिर बिहार और उड़ीसा को अलग कर दिया गया। देन आप देख सकते हैं फिर बिहार से झारखंड को भी 15 नवंबर 2000 को अलग कर दिया गया। ठीक है, और ये एक नए राज्य के रूप में अस्तित्व में आ गया। तो आई होप कि आपने इस टाइमलाइन को काफ़ी अच्छे से समझा होगा और आपको इसे याद रखना है विद डेट। ठीक है, ये डेट भी आपसे पूछ ली जाती है। बिहार का स्थापना दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है, ये पॉइंट भी आप यहाँ पर याद रखेंगे। चलिए अभी बात करते हैं बिहार के उच्च न्यायालय की, हाई कोर्ट की।
देखिए, बिहार का जो आपका उच्च न्यायालय है ये पटना में है, ठीक है। उच्च न्यायालय भवन की आधारशिला 1 दिसंबर 1913 को लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय द्वारा रखी गई थी। ये पॉइंट आप ध्यान रखेंगे कि बिहार उच्च न्यायालय की जो आधारशिला है ये 1 दिसंबर 1913 को लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा रखी गई थी। उच्च न्यायालय का उद्घाटन 3 फरवरी 1916 को किया गया। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 9 फरवरी 1916 को कटक खंडपीठ के रूप में की गई थी। चलिए अभी देखते हैं बिहार राज्य को क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्यों में बिहार का कौन सा स्थान है। देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का राज्यों में तो भारत का बारहवां, भारत का बारहवां सबसे बड़ा राज्य है बिहार। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का कौन सा स्थान है? बारहवां स्थान है। जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन के पश्चात से इसका बारहवां स्थान हो गया है। राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में समग्र रूप से तेरहवां स्थान लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश को शामिल करने के पश्चात है। तो ये फैक्ट आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा कि बिहार का भारत में कौन सा स्थान है। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का भारत के राज्यों में बारहवां स्थान है, ठीक है। बात करते हैं जनसंख्या की दृष्टि से। जनसंख्या की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है बिहार का? तो तीसरा स्थान है 2011 की जनगणना के अनुसार, ठीक है। बिहार की राजकीय भाषा क्या है? तो बिहार की राजकीय भाषा आप यहाँ पर देख सकते हैं हिंदी है। द्वितीय राजकीय भाषा यहाँ पर उर्दू है। चलिए अभी देखते हैं राजकीय प्रतीक। बिहार में राजकीय प्रतीक क्या सब चीजें हैं। देखिए, बात करें राजकीय वृक्ष की तो राजकीय वृक्ष बिहार का पीपल है। राजकीय पुष्प बिहार का गेंदा है। राजकीय पशु यहाँ पर बैल है। 2013 से पहले रीछ था, लेकिन अभी क्या है? अभी बैल है। बिहार का राजकीय पक्षी गोरैया है, पहले नीलकंठ था, ठीक है। चलिए अभी बात करते हैं बिहार के भौगोलिक परिदृश्य की। देखिए, बिहार का अक्षांशीय विस्तार और देशांतरीय विस्तार यहाँ पर आपको याद करना है, क्योंकि ये स्टेट के एग्जाम में, बिहार के एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो बिहार का अक्षांशीय विस्तार है 24 डिग्री 10, 24 डिग्री 20 10 से 27 डिग्री 31 15 उत्तरी अक्षांश। देशांतरीय विस्तार क्या है? देशांतरीय विस्तार है तिरासी डिग्री उन्नीस पचास से लेकर अठासी डिग्री सत्रह चालीस पूर्वी देशांतर। तो ये चीज यहाँ पर आपको याद रखना है, ठीक है। बिहार का क्षेत्रफल कितना है? बिहार का क्षेत्रफल है चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। बात करते हैं लंबाई की, तो उत्तर से दक्षिण बिहार की लंबाई कितनी है? 345 किलोमीटर। चौड़ाई कितनी है? पूरब से पश्चिम में चार सौ तिरासी किलोमीटर है। बात करते हैं शहरी क्षेत्रफल की, तो बिहार का शहरी क्षेत्रफल यहाँ पर आप देख सकते हैं, ग्रामीण क्षेत्रफल यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? एक सौ तिहत्तर फीट है। सामान्य वर्षण, तो सामान्य वर्षण यहाँ पर कितना होता है? 1205 मिलीमीटर यहाँ पर बताया गया है। औसत वर्षा दिवस यहाँ पर कितना है? बावन पॉइंट पाँच दिन एक वर्ष में, ठीक है। तो ये कुछ जरूरी फैक्ट हैं जो आप याद कर सकते हैं डायरेक्टली। चलिए बात करते हैं इसकी अवस्थिति की। तो अवस्थिति यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि आपको बताया कि बिहार भारत के पूर्वी भाग में स्थित है। यह एक लैंडलॉक राज्य है, ठीक है, भू आवेष्टित राज्य है। यह उत्तर में नेपाल देश, दक्षिण में झारखंड राज्य है, पूर्व में पश्चिम बंगाल, पश्चिम में उत्तर प्रदेश राज्य से घिरा हुआ है। बिहार नेपाल की संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय सीमा सात सौ उनतीस किलोमीटर लंबी है। अभी हम देखेंगे यहाँ पर प्रशासनिक परिदृश्य बिहार का, ठीक है। देखिए बिहार के राज्यपाल कौन है वर्तमान में? तो बिहार के राज्यपाल हैं राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं। बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी विजय कुमार सिन्हा हैं, ठीक है। बिहार कितने प्रमंडल में बटा हुआ है? तो आप देख सकते हैं बिहार यहाँ पर नौ प्रमंडल में बटा हुआ है। कौन कौन से हैं? पटना, मगध, सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोशी, पूर्णिया, मुंगेर एवं भागलपुर। बिहार में टोटल जिले कितने हैं? बिहार में टोटल जिले हैं अड़तीस, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? बिहार का सबसे बड़ा जिला है पश्चिमी चंपारण क्षेत्रफल में, और पटना जनसंख्या में सबसे बड़ा जिला है, ठीक है। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान से समझिए। तो बिहार का सबसे बड़ा जिला की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। अगर आपसे क्षेत्रफल में पूछा जाता है तो पश्चिमी चंपारण बिहार का सबसे बड़ा जिला है। अगर पूछा जाता है आपसे जनसंख्या में, तो जनसंख्या में बिहार का सबसे बड़ा जिला पटना है, ठीक है। बात करते हैं अनुमंडल की। बिहार में कितने अनुमंडल है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिहार में एक सौ एक अनुमंडल हैं। सामुदायिक विकास खंड कितने हैं? पाँच सौ चौंतीस। पंचायत कितनी है? आठ हजार चार सौ छह। राजस्व ग्राम यहाँ पर आप देख सकते हैं। नगरीय संकुल समूह यहाँ पर आप देख सकते हैं। नगर यहाँ पर एक सौ निन्यानवे बताए गए हैं। पुलिस थाने आठ सौ तिरपन हैं। पुलिस जिले यहाँ पर फोर्टी फोर हैं। महानगर, महानगर एक है पटना, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार में नगर निगम कितने हैं। तो बिहार में नगर निगम हैं आपके उन्नीस, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। पटना, गया, आरा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, मुंगेर, कटिहार, बिहार शरीफ, भागलपुर, बेगूसराय, दरभंगा, छपरा, मोतिहारी, बेतिया, मधुबनी, सीतामढ़ी, समस्तीपुर, सासाराम तथा सहरसा। तो ये बिहार में टोटल उन्नीस नगर निगम है। बात करते हैं विधानमंडल की, तो बिहार में आप देख सकते हैं विधानमंडल द्विसदनीय है। द्विसदनीय का मतलब होता है विधानसभा एवं विधान परिषद दोनों हैं, ठीक है। विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है बिहार में? तो विधानसभा में टोटल दो सौ तैंतालीस सीट हैं।
अनुसूचित जाति हेतु कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो 38 सीट यहाँ पर अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है। इसके अलावा अनुसूचित जनजाति हेतु कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो दो सीट यहाँ पर आपकी अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। कौन कौन सी हैं? कटोरिया व मनिहारी, ये दोनों सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो पिछहत्तर यहाँ पर आपकी विधान परिषद में सदस्यों की संख्या है। लोकसभा में सीटों की संख्या कितनी है? तो बिहार में कितनी लोकसभा सीट हैं? टोटल 40 सीट हैं, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा आप देख सकते हैं लोकसभा में अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित सीट कितनी है। तो लोकसभा में यहाँ पर टोटल छह सीटें आरक्षित हैं अनुसूचित जाति के लिए। कौन कौन सी हैं आप देख सकते हैं, गोपालगंज, हाजीपुर, समस्तीपुर, जमुई, गया तथा सासाराम। ठीक है, ये छह सीटें यहाँ पर लोकसभा में अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित हैं। राज्यसभा में सदस्यों की संख्या यहाँ पर 16 है, तो 16 यहाँ पर राज्यसभा की सीट है और लोकसभा की सीट कितनी थी? 40। ये आपको याद रखना है। पटना सचिवालय का निर्माण कब किया गया था? वर्ष 1913 से 17 में यहाँ पर पटना सचिवालय का निर्माण हुआ था। पटना सचिवालय के वास्तुकार कौन थे? तो ये थे आपके जोसेफ मुनिंगिन्स। पटना सचिवालय के निर्माणकर्ता कौन थे? तो ये मार्टिन बर्न थे। ठीक है, चलिए अभी बात करते हैं राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्यों की संख्या कितनी है। तो आपने यहाँ पर देखा कि बिहार राज्य की सीमा तीन राज्यों के साथ लगती है और एक देश के साथ लगती है। ठीक है, तो ये तीन राज्य कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है यहाँ पर झारखंड। तो बिहार की जो दक्षिणी सीमा है ये आपकी झारखंड के साथ लगती है। यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान देना है कि झारखंड से बिहार के कौन-कौन से जिलों की सीमा लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं झारखंड से बिहार के रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार जिलों की सीमा टच करती है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश से कौन-कौन से जिलों की सीमा टच करती है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश से टच करने वाले बिहार के जिले हैं रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज एवं पश्चिम चंपारण। इसके अलावा पश्चिम बंगाल से बिहार के कौन-कौन से जिले सीमा टच करते हैं? तो ये हैं आपके कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज। ठीक है, इसके अलावा राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाला देश कौन सा है? अगर आपसे पूछा जाता है कि बिहार राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाला देश कौन सा है, तो ये है आपका नेपाल। ठीक है, आपको इसे भी ध्यान रखना है। एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान देनी है कि नेपाल से सटे बिहार के जिले कौन-कौन से हैं। ये काफ़ी बार आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। नेपाल से सटे बिहार के जिले ये हैं आपके पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया एवं किशनगंज। इन जिलों के नाम आपको जरूर याद रखने हैं। ठीक है, इसके अलावा बात करते हैं भारत के कुल क्षेत्रफल में बिहार का कितना प्रतिशत है, तो आप देख सकते हैं भारत के कुल क्षेत्रफल में बिहार का दो पॉइंट छियासी प्रतिशत स्थान है, ठीक है, दो पॉइंट छियासी प्रतिशत ये बिहार की भूमि है जो भारत के कुल क्षेत्रफल का है। ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बिहार में कुल वन की। तो कुल वन बिहार क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है, आप देख सकते हैं बिहार के क्षेत्रफल का सात पॉइंट चौरासी प्रतिशत ये आपका बिहार में कुल वन है। ये डेटा Most Important है, इसे आप ध्यान रखेंगे अच्छे से। बिहार की जलवायु मानसूनी है, ठीक है, बिहार की जलवायु मानसूनी है। अगर आपसे पूछा जाता है कि बिहार की जलवायु कैसी है तो ये मानसूनी है। बिहार में सबसे लंबी नदी कौन सी है? ये गंगा नदी ही है। सबसे गर्म कुंड कौन सा है बिहार में? बिहार में सबसे गर्म कुंड है ब्रह्मा कुंड, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। इसके अलावा बिहार में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? ये जलोढ़ मिट्टी बिहार में सर्वाधिक पाई जाती है। बिहार की सर्वप्रमुख खाद्य फसल कौन सी है? तो ये चावल है। इसके अलावा बिहार में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले तीन जिले कौन से हैं, आपको घटते क्रम में यहाँ पर बताना है। बिहार के सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले तीन जिले, जैसा कि आपको बताया कि बिहार का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण है, पश्चिमी चंपारण के बाद गया है और गया के बाद पूर्वी चंपारण है। ये बिहार के क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन सबसे बड़े जिले हैं। इसके अलावा सबसे कम क्षेत्रफल वाले तीन जिले बिहार के कौन से हैं, यहाँ पर आपको बढ़ते क्रम में बताना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आपका शिवहर। शिवहर बिहार का सबसे छोटा जिला है, ठीक है। शिवहर के बाद है आपका अरवल, अरवल के बाद है शेखपुरा। तो ये तीन जिले बिहार के सबसे कम क्षेत्रफल वाले हैं। देखिए, तो आपने यहाँ पर देखा कि बिहार के सबसे कम क्षेत्रफल वाले तीन जिले हैं शिवहर, अरवल और शेखपुरा, ठीक है। अभी हम यहाँ पर जनसंख्या से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डेटा देखेंगे। देखिए, जनसंख्या 2011 के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको बताया गया है। कुल जनसंख्या की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल जनसंख्या देश की जनसंख्या का लगभग बिहार में आठ पॉइंट साठ प्रतिशत रहता है, ठीक है। लगभग दस पॉइंट इकतालीस करोड़ यहाँ की बिहार की जनसंख्या है। पुरुष जनसंख्या यहाँ पर आप देख सकते हैं, महिला जनसंख्या देख सकते हैं। बात करते हैं जनसंख्या घनत्व की। बिहार का जनसंख्या घनत्व क्या है, ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट आज की क्लास है, ठीक है। ये डेटा आपको ज़रूर याद रखना है। बिहार का जनसंख्या घनत्व है 1106 प्रति वर्ग किलोमीटर। जनसंख्या वृद्धि दर क्या है बिहार की, तो बिहार की जनसंख्या वृद्धि दर है पच्चीस पॉइंट बयालीस प्रतिशत, ठीक है। भारत की कुल जनसंख्या का आठ पॉइंट साठ प्रतिशत। बात करते हैं बिहार का लिंगानुपात, तो लिंगानुपात बिहार में 918 है, ठीक है, और शिशु लिंगानुपात यहाँ पर नौ पैंतीस है। साक्षरता दर की बात करते हैं, बिहार का लिटरेसी रेट क्या है? तो बिहार का साक्षरता दर है इकसठ पॉइंट अस्सी प्रतिशत। ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसके अलावा बिहार में पुरुष साक्षरता दर कितनी है? इकहत्तर पॉइंट दो प्रतिशत। महिला साक्षरता दर बिहार की इक्यावन पॉइंट पाँच प्रतिशत है, ये आपको याद कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार की ग्रामीण साक्षरता दर कितनी है। तो ग्रामीण साक्षरता दर यहाँ पर उनसठ पॉइंट अठहत्तर प्रतिशत है, जिसमें आप पुरुष और महिला की भी देख सकते हैं। ठीक है, तो पुरुष यहाँ पर उनहत्तर पॉइंट सड़सठ प्रतिशत साक्षर हैं और महिलाएं उनचास प्रतिशत साक्षर हैं। ठीक है, ये थी ग्रामीण साक्षरता दर। शहरी साक्षरता दर बिहार की छिहत्तर पॉइंट छियासी प्रतिशत है, जो कि ग्रामीण के मुकाबले ज़्यादा है। ग्रामीण जनसंख्या कितनी है बिहार में? तो ग्रामीण जनसंख्या शहरी जनसंख्या के मुकाबले ज़्यादा है। अठासी पॉइंट इकहत्तर प्रतिशत बिहार में ग्रामीण जनसंख्या है, जबकि ग्यारह पॉइंट उनतीस प्रतिशत बिहार में शहरी जनसंख्या है। ठीक है, चलिए अभी आपको बताते हैं सर्वाधिक जनसंख्या वाले तीन जिले बिहार के कौन-कौन से हैं। इसी प्रकार से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार के सर्वाधिक जनसंख्या वाले तीन जिले हैं। पटना, पटना सबसे जो बड़ा जिला है जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का, ठीक है। पटना के बाद पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर का नंबर आता है। तो सर्वाधिक जनसंख्या वाले तीन जिले बिहार के पटना, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर हैं, इसे आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा बिहार में न्यूनतम जनसंख्या वाले तीन जिले कौन-कौन से हैं? तो ये हैं आपके शेखपुरा, शिवहर और अरवल। ठीक है, बात करते हैं सर्वाधिक जनघनत्व वाले तीन जिले बिहार के कौन से हैं। तो फ्रेंड्स ये हैं आपके शिवहर, पटना, दरभंगा। इसके अलावा न्यूनतम जनघनत्व वाले तीन जिले हैं आपके कैमूर, जमुई तथा बांका। इसके अलावा बिहार के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं? तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले हैं बिहार के गोपालगंज, सिवान और सारण। न्यूनतम लिंगानुपात वाले तीन जिले हैं मुंगेर, भागलपुर और खगड़िया। ठीक है, इसके अलावा सर्वाधिक साक्षरता दर वाले तीन जिले बिहार के हैं रोहतास, पटना, भोजपुर। इसके अलावा न्यूनतम साक्षरता दर वाले तीन जिले हैं बिहार के पूर्णिया, सीतामढ़ी, कटिहार। ठीक है, इन्हें आप याद कर लेंगे। बिहार में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला है रोहतास। न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला बिहार में पूर्णिया है। बिहार का सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला है रोहतास, जबकि बिहार का न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला है सहरसा। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इन्हें आप अच्छे से याद कर ले। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये आपका बिहार का मैप दिया गया है। ठीक है, आप बिहार के ज़िले यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं इधर पश्चिमी चंपारण ये आपका जिला है। ठीक है, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर कितना छोटा सा जिला है। देन सीता सीतामढ़ी यहाँ पर आप देख सकते हैं, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, ये कोने में आप देख पा रहे हैं, ये आपका किशनगंज है। और आपको पता है कि बिहार की जो उत्तरी सीमा है ये आपकी नेपाल देश को टच करती है। ठीक है, आपसे अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि नेपाल से बिहार के कौन-कौन से जिले सीमा टच करते हैं, तो यहाँ पर आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे हैं कि कौन-कौन से जिले बिहार नेपाल से सीमा टच कर रहे हैं, ठीक है। इन्हें आप याद कर लेंगे अच्छे से, मैपिंग के थ्रू आप इन्हें याद करेंगे, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं बिहार के पश्चिमी जिले कौन-कौन से हैं, तो बिहार के पश्चिमी जिले यहाँ पर गोपालगंज है, सिवान है, सारण है, ठीक है, बक्सर, भोजपुर, कैमूर, रोहतास, ये सब आपके बिहार के इधर पश्चिमी जिले हैं। पूर्वी जिले आप देख सकते हैं, ये किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, बांका, ठीक है, ये आपके पूर्वी जिले हैं। इधर दक्षिणी जिले आप इधर देख पा रहे होंगे, दक्षिण में कौन-कौन से जिले हैं, तो कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, ठीक है, ये आपके दक्षिण में जिले हैं। एक बार फिर से आपको बता दें, अब बिहार की उत्तरी सीमा नेपाल को टच करती है, ठीक है। बिहार के पूर्व में कौन सा राज्य है, यहाँ पर आपका वेस्ट बंगाल है, पश्चिम बंगाल। पश्चिम में कौन सा राज्य है, यूपी है, उत्तर प्रदेश। और दक्षिण में कौन सा राज्य है, झारखंड है, ठीक है। ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। देखिए इसी के साथ कुछ जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। बात करते हैं पश्चिमी चंपारण की, तो पश्चिमी चंपारण में वाल्मीकि वन्य प्राणी अभ्यारण्य है। अगर आपसे पूछा जाता है वाल्मीकि वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो ये आपका पश्चिमी चंपारण में है, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हैं उदयपुर वन्य प्राणी अभ्यारण्य, वाल्मीकि एवं नंदनगढ़ महोत्सव, ये आपका सब पश्चिमी चंपारण से रिलेटेड है। केसरिया महोत्सव और सीता कुंड महोत्सव ये किससे रिलेटेड है, ये आपके पूर्वी चंपारण जिले से रिलेटेड है, ठीक है। विद्यापति महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, विद्यापति महोत्सव ये आपका समस्तीपुर में मनाया जाता है, ठीक है। इस प्रकार से आप देखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं बरौनी तेल शोधक कारखाना, तो बरौनी तेल शोधक कारखाना ये बिहार में कहाँ पर है, तो आप देख सकते हैं ये बेगूसराय जिले में है, बरौनी तेल शोधक कारखाना। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैपिंग के थ्रू आप चीज़ों को याद कर सकते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव कारखाना ये आपका मधेपुरा में है, बिहार के मधेपुरा जिले में है, ठीक है। गोगा बिल बिहार का सबसे बड़ा नम भूमि क्षेत्र, तो गोगा बिल क्या है, ये बिहार का सबसे बड़ा नम भूमि क्षेत्र है जो कि कटिहार जिले में है। इसके अलावा विक्रमशिला गांगे डॉल्फिन अभ्यारण्य ये बिहार के भागलपुर जिले में है, ये आप याद कर लेंगे। इसके अलावा भीम बांध अभ्यारण्य, ऋषिकुंड, सीताकुंड, लक्ष्मण कुंड एवं रामेश्वर कुंड, ठीक है, ये सब आपका बिहार के मुंगेर जिले में है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रेल इंजन मरम्मत कारखाना ये बिहार में कहाँ पर है, तो ये भी बिहार के मुंगेर जिले में है, ठीक है। ये हो गया हमारा यहाँ पर। अभी देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका नागी नकटी बांध पक्षी अभ्यारण्य, ये आपका बिहार के जमुई जिले में है। ककोलत जलप्रपात बिहार में कहाँ पर है, तो ककोलत जलप्रपात बिहार के नवादा जिले में है, ये भी आप यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है दशरथ मांझी लोक उत्सव, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य वन्यजीव पार्क, ये बिहार के गया जिले में है।
नेक्स्ट है आपका दुर्गावती जलप्रपात। दुर्गावती जलप्रपात दुर्गावती नदी पर बिहार का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। ये आपका ये आपका कहाँ पर है? तो ये आपका बिहार के कैमूर जिले में है। अनुपम झील, अनुपम झील अगर आपसे पूछी जाती है तो ये भी आपके बिहार के कैमूर जिले में है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका विश्वामित्र महोत्सव। तो विश्वामित्र महोत्सव बिहार के बक्सर जिले में मनाया जाता है। नेक्स्ट है बरेला झील सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, यह आपका बिहार के वैशाली जिले में है। इसके अलावा संजय गांधी जैविक उद्यान, इंदिरा गांधी तारामंडल, ये आपके बिहार के पटना जिले में है, ठीक है। आप देख सकते हैं इंदिरा गांधी तारामंडल बिहार का प्रथम खगोलीय वेधशाला, भारत का सब, देखिए ये आपका बिहार का प्रथम खगोलीय वेधशाला है जो कि पटना में मनाया गया है, बनाया गया है, ठीक है। इसके अलावा भारत का सबसे बड़ा जो पशु मेला है सोनपुर मेला, ये भी आपका पटना में लगता है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़रूरी जो चीज़ें थी बिहार के ज़िलों से रिलेटेड, इन्हें हमने इन्हें हमने यहाँ पर अच्छे से कवर किया है, इन्हें आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप डायरेक्टली देख सकते हैं बिहार के ज़िले एवं उनकी जनसंख्या तथा क्षेत्रफल यहाँ पर आपको दिखाया गया है, ठीक है। ये सब कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप देख लें। चलिए अभी हम बात करते हैं बिहार राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों की। देखिए सबसे पहला फैक्ट है आपके सामने, पटना जिले के फतुहा स्थल के समीप गंगा में मिलने वाली सहायक नदी कौन सी है? तो दोस्तों ये है आपकी पुनपुन नदी, ठीक है। पुनपुन नदी के बारे में आप याद रखेंगे। पटना जिले के फतुहा स्थल के समीप गंगा में मिलने वाली सहायक नदी है पुनपुन नदी। दूसरा है आपके सामने, भारत में बिहार का जूट उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो भारत में बिहार का जूट उत्पादन में दूसरा स्थान है, ठीक है, दूसरा स्थान है। तीसरा फैक्ट है यहाँ पर, त्रिवेणी नहर का उद्गम कहाँ से होता है? त्रिवेणी नहर का उद्गम आपको याद रखना है गंडक नदी से होता है। फोर्थ फैक्ट है, कैमूर का पठार प्रसिद्ध है। तो कैमूर का पठार किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? कैमूर का पठार आपको याद रखना है चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। नेक्स्ट है, अनुपम झील बिहार में कहाँ पर स्थित है? तो अनुपम झील बिहार में कैमूर जिले में स्थित है, इसे हमने अभी हाल ही में डिस्कस किया था। नेक्स्ट है आपका बिहार का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये है आपका कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट है, बिहार की सोमेश्वर पर्वत श्रेणी, सोमेश्वर पर्वत श्रेणी का निर्माण काल कौन सा है, यानी कि इसका निर्माण कब हुआ था? तो बिहार की सोमेश्वर पर्वत श्रेणी का निर्माण प्लिस्टोसीन काल में हुआ था, इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपका बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय भारत सरकार के अनुसार कितनी है? तो आप देख सकते हैं ये फैक्ट आपको बताया गया है, ये आप देख सकते हैं पाँच हजार नौ सौ उनहत्तर।
पॉइंट चालीस किलोमीटर इकतीस दिसंबर 2022 तक। नेक्स्ट है आपका छोटा नागपुर के जंगल की मुख्य वनस्पति कौन सी है? तो आप देख सकते हैं ये है पर्णपाती। छोटा नागपुर के जंगल की मुख्यतः वनस्पति है पर्णपाती। नेक्स्ट है आपका गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है। ये कहाँ पर है? तो ये बिहार के गया जिले में अवस्थित है, इसे आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है आपके सामने वर्तमान फरवरी 2024 बिहार में कुल जिलों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में बिहार में टोटल 38 जिले हैं। नेक्स्ट है आपका बिहार की मुख्य खाद्यान्न फसलें कौन सी हैं? तो ये है आपकी चावल, गेहूं, मक्का। नेक्स्ट है वह खनिज जिसके उत्पादन में बिहार का एकाधिकार है। तो आप देख सकते हैं पाइराइट के उत्पादन में बिहार का एकाधिकार है। नेक्स्ट है आपका गंडक, घाघरा एवं सोन नदी गंगा में क्रम से मिलती हैं। आपको बताना है कि ये जो गंगा की सहायक नदी है ये गंगा में कौन से स्थान पर मिलती है। तो गंडक, घाघरा, घाघरा को ही सरयू कहा जाता है। गंडक, घाघरा एवं सोन नदी गंगा में क्रम से मिलती हैं। तो ये मिलती हैं पहलेजा पटना, रिविल रिविलगंज सारण एवं विगवारा पटना के पास में। ठीक है, नेक्स्ट है आपका आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार वर्ष 2021-22 में बिहार की सस्य गहनता कितनी है? तो ये थी 144 प्रतिशत। ठीक है, नेक्स्ट है आपका बिहार सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा विकसित निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क संबंधित है। ये संबंधित है उच्च स्तरीय अवसंरचनात्मक सुविधाओं से युक्त निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र से। नेक्स्ट है बिहार के इतिहास में मील के पत्थर के रूप में चिन्हित तिथि है। ये है आपकी 12 दिसंबर 1911। 12 दिसंबर 1911 को ही बिहार को बंगाल से अलग होने की घोषणा दिल्ली दरबार में की गई थी, इसीलिए ये डेट काफी इंपॉर्टेंट है। 22 मार्च 1912 को जारी एक उद्घोषणा के द्वारा बंगाल से अलग कर बिहार एवं उड़ीसा नाम से नए राज्य का गठन हुआ था। नेक्स्ट है आपका sir Charles Stuart Bailey Bihar एवं उड़ीसा राज्य के प्रथम उपराज्यपाल नियुक्त किए गए थे। नेक्स्ट है संयुक्त बिहार एवं उड़ीसा राज्य में विधायी प्राधिकार की स्थापना वर्ष 1913 में हुई थी। 29 दिसंबर 1920 को बिहार एवं उड़ीसा राज्य को राज्यपाल के शासन वाला प्रांत बनने का गौरव प्राप्त हुआ था। महामहिम माननीय श्री सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा राज्य के प्रथम भारतीय राज्यपाल नियुक्त किए गए थे। तो आपको ये भी याद रखना है कि बिहार राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए थे, तो ये थे सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा।
मार्च 1920 में लेजिस्लेटिव काउंसिल के भवन का निर्माण शुरू हुआ और यह उसी वर्ष बनकर तैयार भी हो गया था। नेक्स्ट है, संयुक्त बिहार एवं उड़ीसा राज्य के अंतिम राज्यपाल सर जेम्स डेविड सिफ्टॉन हुए। नेक्स्ट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की व्यवस्थाओं के अनुरूप वर्ष 1937 में बिहार विधानसभा के चुनाव संपन्न हुए थे। जुलाई 1937 में डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में प्रथम सरकार गठित हुई थी और 22 जुलाई 1937 को विधानमंडल का प्रथम अधिवेशन हुआ था। अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा ने अपना इस्तीफा दे दिया और बिहार विधानसभा विघटित हो गई। तो फ्रेंड्स, ये थे आपके बिहार राज्य से रिलेटेड कुछ Most Important फैक्ट जिन्हें आपको याद कर लेना है। यहाँ से आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। अभी जो हमारी दूसरी क्लास होगी ये होगी बिहार जाति आधारित जनगणना 2022-23 पर। इसे भी जल्द ही अपलोड कर दिया जाएगा। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि आप तक सभी वीडियोस पहुंचती रहे। Thank you so much, keep watching.